आज की वीडियो में जानेंगे SINGEL UID केस जिसके फैमिली मेंबर में कोई भी 18 साल के ऊपर फैमिली मेंबर नहीं है, ठीक है। तो इसके लिए आपको मॉडिफाई करना होगा। तो मॉडिफाई करने के लिए दोस्तों आपको एक डिक्लेरेशन देना होगा यहाँ पर। तो Self Declaration Single UID का, तो डिक्लेरेशन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद उसको डाउनलोड करके प्रिंट आउट निकाल के फिलअप करने के बाद जो है आप आराम से जो है इस फॉर्म को फिलअप करके मॉडिफाई करके कनेक्शन को ठीक कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो प्रॉब्लम है SINGEL UID का, तो कैसे सॉल्व करेंगे चलिए जान लेते हैं। तो दोस्तों इसलिए आपको जो है उस कंज्यूमर को मैं पहले सर्च कर लेता हूँ। तो यहाँ पर कंज्यूमर आईडी में डाल देता हूँ। डालने के बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा, लास्ट नेम पर क्लिक करना होगा। तो लास्ट नेम पर क्लिक कर दिया मैंने। यहाँ पर नीचे आइए, तो नीचे आ जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि इसका जो मॉडिफाई वाला एक ऑप्शन है और इसमें आप हाउस होल्ड मॉडिफिकेशन पर आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों नाम दिखा रहा है, ठीक है, कि दो फैमिली मेम्बर है, लेकिन इसका जो उम्र है ये अभी तक अठारह साल नहीं हुआ है। तो इस केस में हम जो है इसको ऐड नहीं कर पाएंगे, इसलिए इसको इनएक्टिव कर देंगे, ठीक है। और इनका हस्बैंड का भी डेथ हो चुका है, तो मुझे डेथ सर्टिफिकेट भी ऑफिस में सबमिट किया, तो उसके बाद कंज्यूमर को वो मैंने सिंगल फैमिली मेम्बर में ऐड कर लिया, ठीक है। यहाँ पर कंज्यूमर के डेट ऑफ बर्थ में भी इशू है, गलत है डेट ऑफ बर्थ, तो इसको हम सही कर लेते हैं डेट ऑफ बर्थ को। तो सही जो डेट ऑफ बर्थ है मैं आधार कार्ड देख के यहाँ पर डाल देता हूँ, ओके। तो मैंने ये डाल दिया सही डेट ऑफ बर्थ। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको क्या करना होगा कि adult in K Y C wrong date of birth in S Y S, मतलब कनेक्शन बनाने टाइम हम जो है गलत डेट ऑफ बर्थ डाला था, इसलिए उसको हम सही कर रहे हैं अभी। तो दोस्तों यहाँ पर क्या करना होगा, दोस्तों यहाँ पर देखिए सर्च एच एल टीन में आप देखने को मिल जाएगा उसका जो फैमिली मेम्बर जिसको मैंने इनएक्टिव किया, ठीक है। तो दोस्तों इसमें क्या हुआ, क्योंकि इसमें इसका जो उम्र है अभी तक जो है अठारह साल नहीं हुआ है, ठीक है। इसका डेट ऑफ बर्थ देख सकते हैं टू थाउजेंड फोर है, मतलब आप जो है अभी तक इनका अठारह साल नहीं हुआ है, इसलिए हम जो है इसको ऐड नहीं कर पाएंगे। तो क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर हम जो है नीचे एच एल टीन नंबर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर रेफरेंस नंबर को आपको पहले कॉपी कर लेना है, क्योंकि अटैचमेंट देना है एच एल टीन का। तो क्या करेंगे, नीचे आप जो है S S C data, S U C C data में उस नंबर को पेस्ट करेंगे एच एल टीन में, और उसका फैमिली डिटेल्स यहाँ पर आ गए हैं, ठीक है। तो इस पेज को हम क्या करेंगे, स्क्रीनशॉट ले लेंगे और यहाँ पर देख सकते हैं उसका उम्र क्या है, उम्र भी दिखा रहा है। तो उम्र अभी तक नहीं पूजा है अठारह साल, तो इसलिए हम जो इसको नहीं कर पाएंगे। तो फिर से हम जो है क्या करेंगे, उसी कंज्यूमर का मैंने स्क्रीनशॉट ले लिया यहाँ पर, उसकी कंज्यूमर में जो है लास्ट नेम सर्विस रिक्वेस्ट पर जाके उस उस जो सर्विस रिक्वेस्ट है उसमें हम जो है उस एच एल टीन के जगह अटैचमेंट के जगह हम जो है इस इसको ऐड करेंगे, ठीक है। वो जो स्क्रीनशॉट मैंने लिया।
तो दोस्तों यहाँ पर नीचे देखिए कि एच एल टी नंबर है, यहाँ पर हम जो है इसको चूज़ करके ऐड कर देंगे, ठीक है। तो ऐड मैंने स्क्रीनशॉट जहाँ पर लिख लिया हुआ है स्क्रीनशॉट, तो यहाँ पर स्क्रीनशॉट से मैं उसको जो है वो स्क्रीनशॉट जो एच एल टीन का है उसको डाल देता हूँ सिंपली। तो यहाँ पर मैंने अपलोड कर दिया। उसके बाद आए हमारा जो अपलोड हो गया। उसके बाद क्या करेंगे दोस्तों, एक रो हम यहाँ पर प्लस करके एक रो नए रो ले लेंगे। उसके बाद दोस्तों प्लस करने के बाद यहाँ पर हमें जो है डॉक्यूमेंट्स टाइप, आइडेंटिटी टाइप में इंटरनल उजाला और मेथड में हमें जो है ऐड करना होगा सर्टिफिकेट बाय डिस्ट्रीब्यूटर, ठीक है। और हस्बैंड का डेथ सर्टिफिकेट है तो प्लस करके और एक सर्टिफिकेट बाय डिस्ट्रीब्यूटर देने के बाद हस्बैंड का भी डेथ सर्टिफिकेट आप ऐड कर दीजिए, ठीक है। तो हम जल्दी में इसको नहीं दिखा दिखा रहे हैं, डेथ सर्टिफिकेट को भी इस तरीके से ऐड करेंगे। तो सर्टिफिकेट बाय डिस्ट्रीब्यूटर जो पहले मैंने दिखा है डिक्लेरेशन, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये डिक्लेरेशन आप देख लीजिए। इस डिक्लेरेशन को आपको क्या करना है, फिलअप करके सही से आपको कंज्यूमर से सिग्नेचर करना है, उसके बाद डिस्ट्रीब्यूटर सिग्नेचर करना है, उसके बाद यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो मैं यहाँ पर सिंपली उस डिक्लेरेशन को अपलोड कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों देखिए कि और जो दो अटैचमेंट है यानी आधार कार्ड और राशन कार्ड, दोनों का हम यहाँ पर ऐड करेंगे, ठीक है। तो पहले मैं आधार कार्ड को ऐड कर लेता हूँ, ओके। तो मैं यहाँ पर आधार कार्ड को स्कैन करके रखा हुआ है, यहाँ पर आधार कार्ड को मैं अपलोड कर लेता हूँ। उसके बाद राशन कार्ड देखने को मिल जाएगा, राशन कार्ड को दोस्तों मैं यहाँ पर अपलोड कर देता हूँ, ठीक है। तो राशन कार्ड मैंने यहाँ पर अपलोड कर दिया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अपलोड फाइल पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर सिंपली आपको क्या करना है, आ, सारी चीज़ को एक बार सही से देख लेना है। उसके बाद आपको सबमिट वाली बटन पर क्लिक करना है। तो सबमिट पर मैं क्लिक कर देता हूँ। सबमिट एसआर पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो दोस्तों थोड़ा देर इसका प्रोसेस होने में लगते हैं कुछ सेकेंड, ठीक है। आपको वेट कर लेना है सिंपली से। वेट करने के बाद दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा कि ये जो है हमारा एफ ओ अप्रूवल के लिए चला गया है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों हमारा एस आर जो है देख सकते हैं यहाँ पर एफ ओ सर के पास अप्रूवल के लिए चला गया है।
तो मैं।
एफ ओ सर अगर अप्रूव कर देते हैं इस एस आर को तो हमारा कनेक्शन SINGEL UID में सही में रह जाएगा, ठीक है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। ओके, thank you video देखने के लिए। मुलाकात।